इसी बीच एक और बड़ी खबर अमित, Kharkiv में रूसी अटैक मेडिकल सेंटर पर किया गया है और ये तबाह हो चुका है। रूस के हमले में Kharkiv का मेडिकल सेंटर बर्बाद हो चुका है। सर, इन हमलों को अगर हम आपसे समझें तो आर्मी स्टैब्लिशमेंट्स पर हमला, अस्पतालों पर, मेडिकल सेंटर, यूनिवर्सिटी पर हमला, तो पूरी तरह से Kharkiv को कैप्चर करने के साथ ही कीव के कदम और नजदीक पहुंच जाएंगी रूसी सेना।
देखिए, ये जो है एक फ्रस्ट्रेशन है पुतिन का, और उस फ्रस्ट्रेशन में उसने राइट और रॉन्ग आप जो है कैप्चर करो, पूरी फौज लगा दी है, लेकिन ये अमानवीयता है और इस तरह की चीज़ नहीं होनी चाहिए। वो कहते हैं जी आप जाइए यहाँ से निकल के, खाली करिए, कहाँ जाएंगे भाई? रेलवे स्टेशन के जो वहाँ पे हैं मेट्रो स्टेशन, उसमें वो अगर लोग रुके हुए हैं तो मेट्रो स्टेशन को बर्बाद करने का मतलब तो ये एक पूरा जो वहाँ की जनता को बर्बाद करने का है। कोई उनका जो एम है वो कोई भी रैशनैलिटी है ये, और ये एकदम बंद होना चाहिए। गलत है जो हो रहा है ये बिल्कुल। Medical centre, university, railway station, metro station, सब चीज़ों को बंद।
ठीक है सर, ये गलत है, लेकिन सर डिप्लोमेटिकली इसको भी समझाना चाहते हैं। सर आप एक बार बताइएगा, बातचीत एक तरफ चल रही है और हम जो देख रहे हैं कि जिस तरह से अल्टीमेटम देते हैं कि हम आपको 48 घंटे का वक्त दे रहे हैं, 24 घंटे का वक्त देते हैं, आप खाली कर दीजिए नहीं तो हम अटैक करेंगे। ये जो है क्या डिप्लोमेटिकली इसको साबित करने के लिए हाँ हम आपको वक्त देते हैं, आप खाली कर दीजिए, अटैक करते हैं।
देखिए बिल्कुल, और मैं इसमें थोड़ा सा इनसे असहमति जाहिर करना चाहूँगा। मेरी जो जानकारी में आया है कि अस्पताल में और पुलिस में और सिविलियन गवर्नमेंट के हेडक्वार्टर्स पे, वहाँ पर मिलिट्री के लोगों ने इस्टेब्लिशमेंट बना करके रेजिस्टेंस शुरू किया था।
हम्म जी ओके, देखिए ये पॉइंट है
तो पहली गलती यूक्रेनियन मिनिस्ट्री की थी कि वो सिविलियंस को शील्ड करके वो अटैक कर रहे हैं।
जी।
हाँ, दूसरी चीज़ यूनिवर्सिटी और मेट्रो, इसके बारे में मुझे नहीं पता है कि क्या वहाँ भी ऐसा था या नहीं।
नहीं, खबरें आई हैं कि उन्होंने हर एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक पे उन्होंने शील्ड करके तैयार रखा था, ये जो खबर आ रही थी।
हाँ, लेकिन अब सवाल ये है, आपका ये कहना सही है कि अगर Kharkiv में स्टूडेंट्स फंसे हुए हैं और ये कह दिया गया कि आप छोड़िए, कुछ तो जा चुके हैं। मेरी जानकारी के मुताबिक 800 से ज़्यादा स्टूडेंट ट्रेन से कल रात को पहुंचे हैं बॉर्डर पे।
बिल्कुल, कभी निकले हैं
स्टूडेंट्स भी और जनता भी जो जो वहाँ
जी जी,
हाँ।
की है कहीं तो जाएगी
और एक
मतलब
ना वो।
हज़ार, एक हज़ार से ज़्यादा।
एक सेफ पैसेज देने की जो बात की जा रही थी वो मिल रहा है, लेकिन क्योंकि इस तरह का संदेह है कि वहां पर इंस्टॉलेशन हो सकता है यूक्रेनियन फौज का, इसलिए इस तरह के हमले हैं। इसी बीच एक और बड़ी खबर, Kharkiv में रूस के अटैक की इंटेंसिटी आज सुबह से ही काफी तेज है, जो बता रहा है कि Kharkiv में रूस का बड़ा प्लान क्या है। बड़ी खबर यह है कि Kharkiv की रिहायशी इमारत पर रूस का हमला हुआ है। रूस के हमले में एक महिला घायल हुई है। तो लगातार इंटेंसिटी अमित हमलों की तेज कर दी गई है और जो जिस कंसिस्टेंसी के साथ हमले हो रहे थे उसमें भी इजाफा देखने को मिला है।
В квартиру попал снаряд, все загорелось на проспект Новобаварский, 95. Все поумирают, я не знаю, это ужас просто. Ребята, у нас просто ничего не осталось. На Баварии нам в квартиру попал снаряд, все загорелось на проспект Новобаварский, 95. Все поумирают, я не знаю, это ужас просто. Ребята, у нас просто ничего не осталось.
तो ये जो तस्वीर हम देख रहे थे यही बताती है कि जब लड़ाई होती है तो उसका एक बहुत ही भयावह चेहरा इस वक्त आप देख रहे थे।
देखिए
जी।
शायद जो बातचीत चल रही है उस बातचीत के जरिए इस मामले को सुलझा लेना चाहिए, क्योंकि डिप्लोमेटिक अगर हल हो जाता है तो शायद इस तरह से डिवास्टेशन देखने को ना मिले। मनीष,
मनीष, मैं एक चीज, हाँ, एक चीज मैं जोड़ना चाहूंगी, उस तस्वीर में भले ही हमें भाषा समझ नहीं आ रही हो, लेकिन भाव और इमोशन, वो शक्ल और उस शक्ल पे लगी खून, जो खून का की तस्वीरें हैं वो बहुत अच्छे से हमें दर्शा रही हैं कि किस तरह का परिणाम लोगों को फेस करना पड़ रहा है।
ये बमबारी के बाद की तस्वीर है।
वो दर्द हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं।
देखिए, यही यही विडंबना है कि दो सरकारों के उन्माद के बीच में पिसता कौन है?
जी
जनता, जिसकी की कोई गलती नहीं होती।
बिल्कुल,
सर, मैं इसमें एक चीज जोड़ना चाहता हूं, आपने दो सर, दो, दो सरकारें आपने बताई, लेकिन जो इसके एक ऐसे स्टेक होल्डर जो पर्दे के पीछे काम कर रहे हैं वो कितना इंस्टिगेट करते
उन उन्माद
नहीं,
हैं
कोई
स्टेक होल्डर्स ने, नाटो ने पूरी तरह से इंस्टिगेट किया है। और मुझे तो ताजुब होता है कि येल्त्सिन जो हैं उन्होंने उन्होंने नाटो के इस चाल को समझा नहीं, जबकि नाटो के चार्टर में साफ लिखा है कि हम मे, मेंबर पर हमले को हम प्रतिकार करेंगे, और ये पहले भी बाइडेन ने कहा था, लेकिन येल्त्सिन समझे नहीं।
और अभी भी नहीं समझ पाए
और आपने अगर कल का, कल या परसों का जो बर्नी सैंडर्स का सीनेट में बहुत अच्छा बड़ा स्ट्राइकिंग बयान आया, स्टिंगिंग अटैक किया उन्होंने बाइडेन गवर्नमेंट पे, कि आप ये बताइए कि कल को अगर मेक्सिको जो है वो चाइना के साथ मिलिट्री एग्रीमेंट करता है तो क्या अमेरिका चुप बैठेगा?
बाइडेन के ऊपर, हाँ। तब क्या करेंगे?
सर,
बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल सही बात है, पॉइंट है।
जेलेंस्की का को पूरा पता था और जेलेंस्की ने पहले ये कहा भी था यूएन में कि मेरे को ये जो सैंक्शन लगाने अभी लगाओ और ये सारा होते हुए, लेकिन जेलेंस्की की अपनी ये खुददारी है, वो चाहता है कि मैं अपना जो फ्रीडम है, जो हमारा कंट्री फ्री है वो रहेगा। और जहाँ तक पुतिन,
लेकिन जनता की कीमत पर।
अच्छा एक
नहीं, ये बेवकूफ़ी है।
जो जो जहाँ तक मैं एक चीज़ यहाँ बताना चाहूँगा, ये बहुत गलत नैरेटिव है कि जो पुतिन का कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। जस्टिफिकेशन इसलिए नहीं है कि नाटो तो ऐसी डिफंक्ट हो चुका था।
बिल्कुल ठीक
दूसरा दूसरा एक जो है 1994 को एक जो इनको डी इनको डीन्यूक्लियराइज किया था, उस समय पुतिन ने भी ये कहा था या Russia ने ये कहा था कि जी हम आपकी रक्षा करेंगे, आपकी सॉवरेनिटी मेंटेन होगी।
सर, मैं सिर्फ एक नहीं नहीं सर आप नहीं
यूके ने साइन किया था, यूएसए ने, तो धोखा तो जो है उसे Ukraine के साथ
बिल्कुल सर, किसी भी सर किसी भी
देखिए, नाटो डिफंक्ट कभी नहीं हुआ था।
हुआ है।
हाँ।
1990 में क्लिंटन के साथ जब बात हुई थी येल्त्सिन की, तो क्लिंटन ने साफ कहा था कि NATO will not be allowed to move eastwards even by one inch.
Exactly, ये उसमें हुआ था
और यही
देखिए अब नहीं, मैं यहाँ पे ये ऐड
संधि, लेकिन बिल्कुल
यही नाटो
करना
चलिए सर, इस
सर आपके नहीं, दोनों की
चाहूंगा, मैं ये
यही
बात
चर्चा को
बताना
बिल्कुल
आगे बढ़ाएंगे
चाहूंगा
यही नाटो के
सर,
सर, एक बार एक,
सेक्रेटरी जनरल ने कहा
इस चर्चा को आगे
एक, एक खबर ले ले।
था।
बढ़ाएंगे। अमित, एक
हाँ,
कि काबुल के बाद में,
बड़ी खबर आ रही है
बड़ी खबर।
अफगानिस्तान के बाद में जर्मनी बिल्कुल फेवर में नहीं था और फ्रांस ने ये कहा था कि नाटो जो ब्रेन डेड हो चुका
हाँ, यूरोप तो साथ में थे ही नहीं, वो तो साथ में थे ही नहीं, बिल्कुल इराक में नहीं थे साथ में।
सर।
नहीं थे ना, कोई भी नहीं
देखिए
अमित, हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे
था, यूके भी नहीं था, तो ये सारा बिल्कुल
देखिए इराक में
बिल्कुल। इसी
डिसमेंटल था। ये ये
इराक में।
बीच एक और बड़ी खबर आ रही है
तो ये तो रिवाइव कर दिया अभी Russia ने इसको जो उल्टा।
हाँ, नहीं नहीं ठीक है।
सर, हम इस पर और विस्तार से बात करेंगे। अमित, हम इस पर और विस्तार से बात करेंगे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।